दीदी शेहर में मेरे अधिकतर दोस्तों के पास email account है मैं भी एक रखने का इच्छुक हूँ क्या मैं भी email account खोल सकता हूँ बिल्कुल रोहन तुम भी विभिन email सेवाओं के द्वारा अपना email account खोल सकते हो लेकिन कैसे दीदी? मैं एमेल के बारे में कुछ भी नहीं जानता हूँ ठीक है, मैं तुम्हें दिखाती हूँ कि एमेल सेवाओं के द्वारा तुम अपना अकाउंट कैसे खोल सकते हो बहुत अच्छा दीदी ईमेल या इलेक्ट्रोनिक मेल इंटरनेट पर संदेशं के आदान प्रदान का एक तरीका है ईमेल में कई भाग होते हैं प्राप्त करता क्षेतर, विशेक चेतर और संदेश क्षेतर इन अनुप्रयोगों का उपयोग करने के लिए आपके पास एक email अकाउंट होना चाहिए वेब आधारित बहुत सारी email सेवाएं उपलब्ध हैं जैसे Gmail, Yahoo और Hotmail आप इन में से किसी एक website पर अत्वा सभी पर अपना email अकाउंट बना सकते हैं चलो हम सीखें Gmail अकाउंट बनाने के लिए पहले विब ब्राउजर खूले अब एड्रेस बार में www.gmail.com टाइप करें तब Go बटन पर क्लिक करें या Enter बटन दबाएं उसके बाद नया अकाउंट बनाएं पर क्लिक करें अब Online पंजी करन फॉर्म भरें तब आगे बटन पर क्लिक करें और तब Gmail पर जारी रखें पर क्लिक करें अब अपना Email अकाउंट प्रयोग कर सकते हैं Gmail अकाउंट का प्रयोग करना Gmail अकाउंट तक पहुँचने के लिए आपको पहले Sign In करना होगा और इसके लिए पहले Gmail होम पेज पर जाएं अब आप अपने अकाउंट प्रष्ट देख सकते हैं प्रष्ट पर विभिन लिंक जैसे Inbox, Start, Important, Sent Mail, Draft और Compose होते हैं ये लिंक अपने से संबंदित जानकारी रखते हैं Inbox सभी प्राप्त होने वाले संदेशों को संचित करता है Inbox पर क्लिक करके आप प्राप्त सभी संदेशों तक पहुँच सकते हैं आप अपने ओनलाइन मित्रों से गपशब भी कर सकते हैं दाहिने भाग पर आप प्राप्त की गई सभी email को देख सकते हैं और उनमें से किसी को देखने के लिए आप उसे खोल सकते हैं यदि आप email भेजने वाले को जवाब देना चाहते हैं तो email के दाहिनी और दिख रहे तीर पर क्लिक करें और फिर reply बटन पर क्लिक करें एक reply box दिखाई देगा जिस पर सेवा में के क्शेत्र में प्राप्त करता की email ID दर्ज होगी संदेश क्शेत्र में अपना जवाब टाइप करें फिर email भेजने के लिए उपर दाहिनी और दिख रहे भेजें बटन पर क्लिक करें दीदी अपने किसी एक मित्र को email कैसे भेज़कता हूँ? यह बहुत आसान है केवल नीचे दिये गए पदों का अनुसरन करें पहला compose संदेश बनाए पर क्लिक करें एक नई संदेश विंडो दिखेगी तब सेवा में क्शेत्र में उसकी email ID टाइप करें जिसे आप संदेश भेजना चाहते हैं कई लोगों को एक साथ ही संदेश भेजने के लिए आप सेवा में क्शेत्र में अलपविराम के साथ उनकी ID टाइप कर उन्हें एक साथ ही संदेश भेज सकते हैं अब विशे क्शेत्र में अपने संदेश का विशे टाइप करें विशे क्शेत्र बॉक्स के ठीक नीचे अटाच फाइल लिंक पर क्लिक करके आप अपने संदेश के साथ दस्तावेज या चित्र भी भेज सकते हैं। संदेश क्षेत्र ठीक उपर फॉमाटिंग बटन आपको अपनी इच्छानुसार संदेश को फॉमाट सुविधा देता है। फिर अपने संदेश को भेजने के लिए भेजें बटन पर क्लिक करें। सफलता पूर्वक भेजे गए सभी इमेल भेजे गए संदेश फोल्डर में संरक्षित हो जाएंगे। आपके कुछ अपूर्ण संदेश ड्राफ्ट फोल्डर में संरक्षित हो जाएंगे। आप इन ड्राफ्ट संदेशों को कभी भी पूरा कर भेज सकते हैं। नया संदेश बनाने के लिए पहले नया संदेश बनाए यानि कम्पोज मेल पर क्लिक करें। फिर टू बॉक्स में उसकी इमेल आईडी टाइप करें जिसे आप संदेश भेजना चाहते हैं। यदि आप संदेश की प्रती किसी अन्ने को भी भेजना चाहते हैं, तो उसका इमेल एड्रेस सीसी बॉक्स में टाइप करें। सीसी का अर्थ है कारबन कॉपी। अब विशेक शेतर में अपने संदेश का संख्शिप्त विशे टाइप करें। अब विशेक शेतर के ठीक नीचे खालिस्थान पर अपना संदेश लिख सकते हैं। अब विशेक शेतर के ठीक नीचे खालिस्थान पर अपना संदेश लिखें। यदि आप संदेश ड्राफ्ट संदेश की भाती संरक्षित करना चाहते हैं, तो सेव ड्राफ्ट या सेव नाउ पर क्लिक करें। अपने संदेश को भेजने के लिए भेजें बटन पर क्लिक करें। आप अपने इमेल संदेश के साथ दस्तावेस या चितर भी जोड़ कर भेज सकते हैं। कंपोज प्रिष्ट पर सबसे नीचे अटाच फाइल आइकान पर क्लिक करें। एक नई विंडो आपको निर्देशित करते हुए प्रकट होगी कि फाइल जिस फोल्डर में सुरक्षित हो उसे चुनो। जिस फाइल को जोड़ना चाहते हों उसे खोजें और फिर उस पर क्लिक करो। तत पच्चाथ विंडो पर ओपन पर क्लिक करें। जिस फाइल को जोड़ा है वह सबजेक्ट बॉक्स के नीचे दिखाई देगी। अपने संदेश को भेजने के लिए भेजें बटन पर क्लिक करें। एक संदेश अथवा कई संदेशों को मिटाने के लिए पहले इन बॉक्स पर क्लिक करें। तब उन संदेशों के बगल में बने चेक पर क्लिक करें जिनें आप मिटाना चाहते हों। और तब प्रिष्ट में उपर डिलीट आइकॉन पर क्लिक करें। इमेल अकाउंट से बाहर निकलने के लिए पहले साइन आउट लिंक धूंडें और उस पर क्लिक करें। जो प्राय है, इमेल अकाउंट के दाई और होता है। जिससे आपको इमेल प्राप्त हुआ है, उसे जवाब देने के लिए reply विकल्प का चैन करें। प्राप्त संदेश में व्यक्त की गई सभी इमेल आईडी पर जवाब भेजने के लिए reply all विकल्प का चैन करें। यदि आप किसी विशेश संदेश को किसी ऐसे व्यक्ति को भेजना चाहते हैं, जिसकी इमेल आईडी संदेश की किसी भी फिल्ड में नहीं है, तो आप उस संदेश को उसे अग्रसारत या आगे किसी अन्य को भेज सकते हैं। इसके लिए आपको forward बटन का प्रयोग कर email आईडी टाइप कर और send बटन का चैन करना होता है। आप मुझे अपने अकाउंट में प्रवेश करके दिखाएं, एक संदेश बनाएं और एक फोटो के साथ अपने किसी मित्र को भेजें। हाँ, मैं भी स्वयम प्रयास करने को उच्चुक हूँ। Step 5, फोटो अटेच करने के लिए अटेच फाइल पर क्लिक करें। Step 6, एक नई विंडो प्रदर्शित की जाएगी फोटो का चैन करें और ओपन पर क्लिक करें। Step 7, मैसेज बॉक्स में अपना संदेश टाइप करें। Step 8, email भेजने के लिए send बटन दबाएं। मैं जानती हूँ कि अब तुम इमेल सुविधाओं का उपयोग कर सकते हो, यहाँ एक कतिविधी दी गई है, जिससे आप अब तक सीखी बातों को दोहराएंगे इंटरनेट का उपयोग करने के विभिन रोचक तरीके हैं, उनमें से एक है कि आप वोईस मेल भेज सकते हैं या इंटरनेट का उपयोग मोबाईल फोन की तरह कर सकते हैं सजदीदी, वाँ, यह तो बहुत ही रुमांचकारी है हाँ रोहन, बहुत सारी ऐसी सेवाएं हैं जो इंटरनेट को टेलीफोन युक्त बनाती हैं आप उनमें से कुछ के बारे में मुझे कृपया बताईए बिल्कुल, अब हम ऐसी सेवाओं के बारे में चर्चा करते हैं वाइस ओवर, इंटरनेट प्रोटोकोल एक तकनीक है जिसका उपयोग इंटरनेट पर फोन सेवाओं के लिए किया जाता है VOIP के द्वारा इंटरनेट पर VOIP सेवा प्रदाता वमानक कंप्यूटर की आवाज प्रनाली का प्रयोग कर कॉल की जा सकती है VOIP लंबी दूरी की पारंपरिक कॉल लागत की तुलना में अच्छी खासी बचत करता है VOIP के प्रमुख उदाहरन है Skype चलो सीखते हैं कि Skype को डाउनलोड और इंस्टॉल कैसे किया जाए Skype संचार का एक यंत्र है जो इंटरनेट के माध्यम से संसार भर में कहीं पर भी मुफ्त में बात करने की अनुमती देता है आप अपने कंप्यूटर, लैप्टॉप से Skype प्रयोग करता वो लैंड लाइन या मुबाइल फोन पर शुलक रहित कॉल कर सकते हैं Skype की विशेशताएं हैं त्वरित संदेश भेजना, वोईस कॉल ववीडियो कॉल Skype को डाउनलोड और इंस्टॉल करने के कदम पहले स्टार्ट बटन पर क्लिक करें फिर इंटरनेट एक्स्प्लोरर पर एक बार जब इंटरनेट खुल जाए तब एड्रेस बार में www.skype.com टाइप करें अब गो बटन पर क्लिक करें या एंटर दबाएं Skype का होम पेज अब खुल जाएगा तब डाउनलोड पर क्लिक करें डिवाइस सेक्शन में कंप्यूटर डिफॉल्ट रूप से चुना गया है ततपच्चात गेट स्काइप फॉर विंडोज डेस्क्टॉप स्काइप बटन पर क्लिक करें Skype setup.exe का प्रारंभिक प्रश्ट दिखाई पड़ेगा अब फाइल का कंप्यूटर में समुचित स्थान पर सुरक्षित करने के लिए Save बटन पर क्लिक करें एप्लिकेशन को स्थापित करने के लिए उस स्थान पर जाएं जहां पर सेटप फाइल को सुरक्षित रखा गया है और फिर स्थाप की सेटप फाइल स्काइब सेटप.exe पर डबल क्लिक करें फाइल खोले सुरक्षा जेतावनी दिखाई पड़ती है अब स्थापित करने की प्रक्रिया को शुरू करने के लिए Run बटन पर क्लिक करें अब ड्रॉप डाउन मेन्यू से भाषा इंगलिश का चैन करें और फिर I agree next बटन पर क्लिक करें तब continue बटन पर क्लिक करें स्काइब का स्थापन प्रारंब हो जाएगा स्थापन प्रक्रिया पूर्ण होने तक प्रतीक्षा करें एक बार जब स्थापन प्रक्रिया पूर्ण हो जाए तो नया अकाउंट बनाने के लिए Create an account बटन पर क्लिक करें तब एक Sign in वेब प्रिष्ट प्रकट होगा अब पंजीकरन फॉर्म पर आविश्यक विवरन दर्ज करें अब सुरक्षा शब्द दर्ज करें और फिर I agree continue बटन पर क्लिक करें आपका Skype अकाउंट बन जाएगा अब मैं आपको सिखाती हूँ कि आप संपर्पकों के साथ समवाद स्थापित करने में Skype का प्रियोग कैसे करें हाँ, कृप्या समझाईए यह सब बहुत ही रोचक है Skype को चालू करने के लिए अपना Skype नाम वो पासवर्ट दर्ज करें और ततपच्चात Sign Me In बटन पर क्लिक करें अब यदि आप Skype में संपर्क जोड़ना चाहते हैं तो संपर्क मेन्यो पर क्लिक करें और संपर्क जोड़ें का चैन करें फिर सर्च Skype डारेक्टरी का चैन करें जिस व्यक्ति से आप जोड़ना चाहते हैं उसका इमेल आईडी, फोन नंबर, नाम वो Skype नाम संपर्क को ढूड़ें और फिर उसे संपर्क में जोड़ने के लिए अड कॉंटाक्ट बटन पर क्लिक करें एक संपर्क प्रार्थना बॉक्स खुलेगा जिससे आप जुड़ना चाहते हैं उसे आमंतरत करने के लिए Send request पर क्लिक करें जब व्यक्ति आपके आमंतरत को स्विकारेगा तो उसका नाम आपकी संपर्क सुची पर प्रदर्शित होगा आप संपर्क सुची से उस आउनलाइन संपर्क का नाम चुन उससे संपर्क संबाद कर सकते हैं संपर्क सुची का जो सदस से आउनलाइन होगा उसके नाम के आगे चेक मार्ग हरा हो जाएगा आप किसी के साथ गपशप करना चाहते हैं तो कंटाक्ट बटन पर क्लिक करें उस संपर्क के नाम के साथ एक चाट विंडो खुलेगी अपने करसर को चाट बॉक्स पर ले जाएं और अपना संदेश टाइप करना शुरू करें संदेश भीजने के लिए सेंड पर क्लिक करें अत्वा एंटर बटन को दबाएं वोईस कॉल के लिए कॉल बटन पर क्लिक करें यदि संपर्क आपकी कॉल स्विकार लेता है तो आप उससे बात कर सकते हैं कॉल काटने के लिए एंड कॉल बटन पर क्लिक करें यदि आपके computer पर web camera उस्थापित है तो आप video call भी कर सकते हैं Video call करने के लिए video call बटन पर click करें आप संपर्क को चुन कर उससे file भी साजा कर सकते हैं File जाजा करने के लिए पहले conversation button को चुने फिर send button को चुने फिर file button को चुने आप जिस फाइल को भेजना चाहते हैं उसे खोजें और फिर open पर क्लिक करें आपका संपर्क भी आपको फाइलें भेज सकता है यदि कोई फाइल भेजी गई होगी तो संपर्क सूची के notification विंडो में orange check marks के रूप में प्रदर्शित होगी आप save as बटन का चैन कर फाइल प्राप्त कर सकते हैं तर पश्चाद जिस स्थान पर आप फाइल को संपर्क्षित करना चाहते हों का चैन करें फिर save बटन का चैन करें फाइल खोलने के लिए open file या show in folder पर क्लिक करें यदि आप skype का प्रयोग समाप्त कर चुके हों तो sign out करने के लिए skype क्लिक करें फिर sign out बटन का चैन करें अब मैं आपको स्वधा skype का प्रयोग करते हुए देखना चाहती हूँ अवश्य step 1 skype प्रारंब करें step 2 अपना skype नाम और password दर्ज करें और फिर sign in पर क्लिक करें step 3 contact टैप पर क्लिक करें और उस दोस्त का चैन करें जिससे आप चैट करना चाहते हैं step 4 बातचीद शुरू करने के लिए call अथवा video call बटन पर क्लिक करें step 5 यहाँ आपको उस दोस्त से connect करना शुरू करेगा जिसके साथ आप चैट करना चाहते हैं मैं आपको एक और सेवा के विशे में बताती हूँ जिसका प्रयोग भी इसी उदेशे के लिए होता है इसे hangout कहते हैं hangout? हाँ hangout यह Google द्वारा विकसित एक त्वरित संदेश वाहक और वीडियो चाट मंच है यह Google के तीन संदेश वाहक, उतपाद, टॉक, Google+, मिसेंजर और hangout का मिशृत संसकरन है hangout दो या दो से अधिक लोगों के मद्धे बातचीत को बनाए रखता है hangout application में बहुत सारे विशेशताएं है hangout का प्रयोग शुरू करने के लिए निम्नपदों का अनुसरन करें पहला Google+, में hangout निशान को स्रजित करना Google+, एक social networking site है जो Google के खाता धारकों के लिए बनाई गई है अब hangout का frame ढूनते हैं hangout Google+, प्रिष्ट पर दाएं हाथ की और स्थित होता है आगे एक नया hangout बनाने के लिए hangout सुची में सबसे उपर के क्षेतर में new hangout पर क्लिक करें यह सुची आपके संपर्कों की सुची वह Google+, के गोले के निशान में परिवर्तित हो जाएगी जिस आदमी को आप hangout से जोड़ना चाहते हैं उसके नाम के आगे के box को चेक करें लोगों वह मंडली की खोज आप सर्च box पर नाम, इमेल पते, अथवा phone number लिख कर भी कर सकते हैं अब Google+, hangout में गपशप प्रारंभ करने के लिए उन व्यक्तियों पर क्लिक करें जिनके साथ आप चाट करना चाहते हैं एक चोटी विंडो प्रकट होगी send a message, box में लेक लिखें और enter दबाएं यदि आप अपने वार्तालाप में emoji जोड़ना चाहते हैं तो मुस्कुराते चहरे पर क्लिक करें अथवा chat इक्षेतर के दाई और से मुस्कुराते चहरे को उठाएं मनोभाव व इमोजी की एक सुची खुल जाएगी जिनका आप प्रयोग कर सकते हैं वे कई वर्गों में विभाजित होते हैं जो की मनोभाव स्क्रीन के उपर आईकॉन को चुनकर ले जाए जा सकते हैं आप चैट इक्षेतर के दाई और पर क्यामरा आईकॉन पर क्लिक करके अपने हैंग आउट के साथ फोटो जोड़ सकते हैं यह है अपने कंप्यूटर से फोटो का चैन करें का विकल्प या मोबाइल डिवाइसों पर विकल्प मेनू खोलेगा आप फोटो लेने के लिए अपने वेब क्याम या कैमरे के फोन प्रयोग कर सकते हैं या आप किसी अन्यस त्रोथ से फोटो को जोड़ सकते हैं जैसे की computer अथवा phone की memory. चाट को वीडियो चाट में बदलने के लिए चाट बॉक्स के उपर मौजूद वीडियो क्यामरा बटन पर क्लिक करें. दूसरे व्यक्ति को सुचना प्राप्त हो जाएगी कि आप वीडियो चाट का प्रयास कर रहे हैं. आप computer वो mobile दोनों पर वीडियो चाट कर सकते हैं. यदि आप अपनी चाट सेटिंग को समन्वित करना चाहते हैं, तो चाट विंडो में gear आइकन पर क्लिक करके आर्काइफ सेटिंग का चयन अपने साथ चाट करने से रोक सकते हैं. यदि आप mobile का प्रयोग कर रहे हैं, तो menu बटन दबाएं और menu पर प्रकट हो रहे अपने विकल्प को चुने. आप चाट विंडो के बाएं हाथ पर मौजूद group hangout बटन पर क्लिक करके समूह में hangout कर सकते हैं. चेक बॉक्स पर क्लिक करके आप समूह बना सकते हैं, जिसमें आप hangout करना चाहते हैं. आप चाट को भविश्य में कभी देखने के लिए YouTube पर सनरक्षित भी कर सकते हैं. क्या यह रोमांचक नहीं था? अब हम गतिविधी में भाग लेंगे. रोहन, आजकल दुनिया भर में लोग एक दूसरे से बाते करने के लिए Facebook वँ अन्य सोशल मीडिया सेवाओं का प्रयोग करते हैं. दी-दी, Facebook वँ सोशल मीडिया, सेवाएं क्या है? मैं समझ नहीं पा रहा हूँ. ओ, चिंता मत करो, मैं तुम्हें उनके बारे में बताऊंगी. सोशल मीडिया उस साधन को दर्शाती है, जिससे लोग इंटरनेट नेटवर्क से परसपर संबंध या आपसे समवाद स्थापित करते हैं और सूचना बनाते हैं, साजा करते हैं और आदान-प्रदान करते हैं. सोशल मीडिया उनलाइन संचार के माध्यमों का संग रह है, जो की समुदाय आधारित, निवेश, आपसे समवाद, विशेवस्तु, साजा करने और सहयो को समर्पित है. सोशल मीडिया एप्लिकेशन के उदाहरण हैं फेस्बुक, ब्लॉग, ट्विटर और लिंक्डिन. सोशल मीडिया के कई प्रकार होते हैं, चलो हम उन सब के बारे में और जाने. सोशल मीडिया टूल के प्रकार हैं, उनलाइन चैट, ब्लॉग, सोशल नेटवर्किंग, इंटरनेट पर किसी भी प्रकार के विचारों के आदान प्रदान को उनलाइन चैट कहा जा सकता है, जिसमें की लिखित संदेश संचार भेजने वाले से प्राप्त करने वाले को उस बहुत सारे लोग एक साथ प्राप्त कर सकते हैं, उस से वॉइस या वीडियो चैट कर सकते हैं, याहू मेसिंजर और जी टॉक इसके उदाहरन हैं, ब्लॉग किसी व्यक्ति विशेश, समूह, अत्वा संगठन द्वारा रखा जाने वाला ओनलाइन बही खाता है, ब्लॉग चर्चा वव वाद विवाद को साजह करने में किया जाता है, ब्लॉग के उदाहरन हैं, ब्लॉगर और वर्डप्रेस, सोशल नेटवर्किंग एक मंच है जो उन लोगों के मध्य एक सामाजिक नेटवर्क या सामाजिक रिश्टा बनाता है, जो एक दूसरे से अपनी सिद्ध सोशल मीडिया सेवा है, मुझे यह दिखाने दो कि आप उसका प्रयोग कैसे कर सकते हैं, बिल्कुल दिदी, यह फेस्बुक में बहुत इच्चुक हूँ, फेस्बुक के प्रयोग करने का धंग है, पहले वेब ब्राउजर खोले, तब एड्रेस बार में www.facebook.com ट पर क्लिक करें, यह आपको तीन चरणों में पूर्ण वाली पंजिकरन प्रक्रिया पर ले जाएगा, अब संपर्क में जोडने के लिए Find Friends पर क्लिक करें, आप इस प्रिष्ट की प्रक्रिया को छोड़ भी सकते हैं, फिर Profile सुचना प्रष्ट को भरें, आप इस में मौझूद फोटो को अपनी Profile पर अप्लोड कर सेट कर सकते हैं, उसके बाद Save and Continue बटन पर क्लिक करें और आपका Facebook अकाउंट बन जाएगा, आप Find People You Know भाग में लोगों का नाम या Email आईडी टाइप कर उन्हें जोड भी सकते हैं, आप अपनी अवस्था को भी Facebook पर अप Post बटन दबाएं, टाइम लाइन टाब में आप अपने कारिस्थान, शहर, स्कूल और संबंधों का विवरंट दे सकते हैं, टाइम लाइन बार में एक Search Box भी होता है, जहां आप अपने मित्रों का नाम लिख कर उन्हें खोज सकते हैं, और फिर उनकी Profile देख सकते हैं, मित् Sign Out कर सकते हैं, फिर Log Out विकल पर क्लिक करें, अब आपके पास Facebook अकाउंट है, जब आपको अगली बार फिर देखना हो, तो अपने E-mail या Phone Number और फिर Password का प्रयोग करते हुए Sign In करें, Facebook अकाउंट आपको संदेश Status Message भेजने की अनुमती देता है, जो आपके मित्रों द्वारा देखा, वो पढ़ा चा सकता है, संदेश Status Message भेजने के लिए Update Status के नीचे Black Box पर क्लिक करें, और अपना संदेश टाइप करें, फिर Post बटन पर क्लिक करें, किसी Post अथवा, फोटो अ अथवा, Content पर अपने विचार भेजने के लिए Message के नीचे Comment लिंक पर क्लिक करें, एक Text Box दिखाई देगा, अपने विचारों को टाइप करें और Enter दबाएं, Facebook बार आपको आपके मित्र के अनुरोध, संदेश और ततकालिक क्रिया क्लापों के विशय में बताता है, दी गई आकृतियां उन्हें उजागर करती हैं, Facebook कई व्यापारों के अपने ग्रहकों समवाद करने तथा कमपनी को बढ़ावा देने के तरीके को बदल रहा है, Facebook पर पेज बनाना Facebook के उप्योगों में से एक है, चूंकि यह संसाधन शुल्क रही थै, आप आसानी से इस साइट की पूरी क्षमता का उप्योग कर सकते हैं, आप अपने बिजनेस की प्रुफाइल बनाने के लिए, होम पेज के तल पर स्थित, create a page पर क्लिक करें, लोकल बिजनेस और प्लेस पर क्लिक करें, ड्रॉप डाउन बोक्स में सुची बद विकल्पों में से वर्ग का चैन करें, और फॉर्म में विवरंट जैसे पता, शहर और संपर्क नंबर भरें, गेट स्टार्ट बटन पर क्लिक करें, अगली विंडो में आपको अपने वियापार के सभी विवरंट भरने होंगे, आप जिस वियापार को बढ़ावा दे रहे हैं, उसके बारे में कुछ बुनियादी जानकारियां उपलब्ध करानी होंगी, अपने पेज पर पेज के लिए बुगतान पदती जोडने के इच्चुक हैं, तो यह विंडो प्रकट होगी, अपने देश के रूप में भारत का चुनाव करें, जब आप कंटिन्यू बटन पर क्लिक करते हैं, तो एक विंडो प्रकट होती है, जो आप से आपके कार्ड के विवरंड के बा अविश्य में खरीदारी के लिए Facebook आपके भुकतान की जानकारी को सुरक्षित रखेगा। आप Account Settings में कभी भी यह जानकारी मिटा सकते हैं या Manage कर सकते हैं। आप अपने मित्रों को अपने पेज का सुझाव देकर उसे लोकप्रिय बना सकते हैं। अपना पेज पसंद कराने के उद्देश से आप अपने मित्रों को Build Audience बटन पर क्लिक कर आमंतरित भी कर सकते हैं। आपके मित्रों के नामों की एक सुची प्रकट होगी। आप अपना Facebook पेज देखने के लिए चुन सकते हैं और आमंतरित कर सकते हैं। आप प्रिष्ट पर ही दिये गए विभिन आइकोनों पर क्लिक करके अपने पेज की जानकारी प्रोफाइल फोटो को बदल सकते हैं। स्टेटस मिसेज पोस्ट करने के लिए करसर को स्टेटस के नीचे के बॉक्स पर पहुँचाने के लिए वहाँ पर क्लिक करें। अपना मेसेज टाइप करें और शेर पर क्लिक करें। किसी पोस्ट अथवा फोटो अथवा कंटेंट पर अपने विचार भेजने के लिए मेसेज के नीचे कमेंट लिंक पर क्लिक करें। अपने करसर को comment box में पहुँचाने के लिए क्लिक करें अपने comment को type करें और keyboard पर enter दबाएं फेसबुक अकाउंट से sign out करना फेसबुक से sign out करने के लिए home page पर उपर दाहिनी और drop down arrow button पर क्लिक करें फेसबुक से बाहर निकलने के लिए log out पर क्लिक करें हाँ, अब मैं इतना जानता हूँ स्टेप वान, फेस्बुक होम पेज में अपना इमेल आईडी या फोन और पासवर्ट दर्ज करें और फिर लॉग इन पर क्लिक करें स्टेप टू, स्टेटिस अपडेट के रूप में एक फोटो को जोडने के लिए अड़ फोटोस अथवा विडियो पर क्लिक करें स्टेप त्री, एक नई विंडो प्रदर्शित की जाएगी फोटो का चयन करें और ओपन पर क्लिक करें Step 4, Text Box में अपना Status Update लिखें Step 5, अपनी Status Update प्रकाशित करने के लिए Post पर क्लिक करें चलो, अब Twitter नाम की एक और शक्तिशाली Social Networking साइट के बारे में जानते हैं Twitter के माध्यम से आप बाहर तक पहुँच सकते हैं और दुनिया भर में लोगों के साथ अपने विचार, प्रभावी धंग से साजह कर सकते हैं यह फ्री है और दुनिया भर में लाखों लोगों द्वारा आपस में बातचीत करने वह सक्रिय रूप से जानकारी साजह करने में प्रयोग की जा रही है ट्विटर का प्रयोग करने के पद है पहले ट्विटर पर एक अकाउंट बनाए www.twitter.com पर जाएं और आवश्यक सूचना भर कर साइन अप करें एक बार जब आपने अपना अकाउंट बना लिया है और सफलता पूर्वक साइन इन कर लिया है तो आप ट्विटर का प्रयोग प्रारंभ कर सकते हैं यदि आप अपने अनुयाईयों के साथ कोई सूचना साजा करना चाहते हैं तो टेक्स्ट बॉक्स में अपना संदेश लिखे और फिर नीचे दिये बटन पर क्लिक करें ट्विट केवल 140 अक्षरों तक का ही हो सकता है अतह यह आपके ट्विट को संक्षिप्त रखता है उन व्यक्तियों का पीछा करने के लिए जिनसे आप ट्विट प्राप्त करते रहना चाहते हैं होम पेज पर दिये हुए मेन्यू बटन का प्रयोग करें और फिर who to follow शेत्र के नीचे प्रदर्शित फोलो बटन पर क्लिक करें किसी को सूची में जोडने के लिए उसकी प्रोफाइल पर जाईए और टूल बार में उसके आइकॉन पर क्लिक करें और add और remove from list का चैन करें आपकी सूची के साथ एक menu प्रकट होगा आप एक नई list बनाना चुन सकते हैं या मौजूद सूची में ही आदमी को चोड सकते हैं अपनी profile picture अपलोड करने के लिए आप अपने user नाम के नीचे drop down menu में setting पर क्लिक करें तब profile विकल्प पर क्लिक करें फिर computer पर उस folder को चुनने के लिए जिसमें आपने photo save कर रखा है चूज फाइल पर क्लिक करें यह picture पूरी site पर आपके नाम के साथ दिखाई देगी यह JPG, GIF या PNG फाइल होनी चाहिए और 700 KB से छोटी होनी चाहिए profile का शेश विवरन जैसे अपना नाम, स्थान या विब साइट भर सकते हैं यदि आप Facebook पर tweet post करना चाहते हैं तो profile page के तल पर post your tweet to Facebook बटन पर क्लिक करें tweet media और privacy setting की समिक्षा करें यह आपकी setting के account के तहत सुचिबध होते हैं application box को check करें और save changes बटन पर क्लिक करें समय समय पर अपना password बदलते रहें समय समय पर अपना password बदल कर अपने account की सुरक्षा करें इसके लिए setting में password पर क्लिक करें अपना पुराना password एंटर करें फिर दो बार अपना नया password एंटर करें फिर समाप्त करने के लिए change पर क्लिक करें तै करें कि आप Twitter से email का प्राप्त करना चाहते हैं Notifications टाब के अंतरगत कारियों की एक सुची होती है उन कारियों जिनके लिए आप email प्राप्त करना चाहते हैं के बाद बॉक्सों को चेक करें प्रतेक profile default bank ground वो color scheme के साथ शुरू होती है निम्न पदों के द्वारा आप इसका निजिकरन कर सकते हैं सेटिंग की डिजाइन टाब पर क्लिक करें आप change background image बटन का प्रयोग करके उपलब्द चित्रों अथवा स्वैम के द्वारा unload या upload किये गए चित्रों में bank ground का चैन कर सकते हैं तब अपने computer से upload करने के लिए choose file पर क्लिक करें change design color पर क्लिक करके आप रंग योजना के साथ भी खेल सकते हैं देखते हैं कि क्या आप अपने आप twitter का उप्योग कर सकते हैं step 1 twitter home page में अपना email id या phone या username और password डालें और फिर sign in पर क्लिक करें step 2 एक तस्वीर के साथ tweet करने के लिए compose new tweet text box में अपना संदेश टाइप करें step 3 add photo पर क्लिक करें एक नई window प्रदर्शित की जाएगी photo का चयन करें और open पर क्लिक करें photo upload हो जाएगा step 4 tweet बटन पर क्लिक करें अब मुझे यकीन है कि तुम facebook वो twitter का आसानी से प्रयोग कर सकते हो बिलकुल दीदी निश्चित रूप से कर सकता हूँ रोहन क्या तुम जानते हो कि कुछ ऐसी website भी हैं जो धेर सारी ऐसी जानकारियां उपलब्द कराती हैं जिनका आप प्रयोग कर सकते हैं नहीं दीदी ये कौन से site हैं वे हैं YouTube और Wikipedia दो सरवाधिक लोकप्रिय साइटे हैं जिनके द्वारा सूचना प्राप्त कर सकते हैं वो साजह कर सकते हैं YouTube गूगल द्वारा पेश की गई एक free website है यह 2005 में बनाया गया वीडियो शेर करने का मंच है YouTube अर्बो लोगों को मूल रूप से बनाये गये वीडियो को खोजने देखने वा साजह करने की अनुमती देता है YouTube दुनिया भर में लोगों को जुड़ने सूचित और प्रिरित करने के लिए मंच उपलब्ध कराता है तथा मूल सामगरी संचित करने वाले छोटे वा बड़े विज्यापन दाताओं के लिए एक वितरन मंच के रूप में कारे करता है YouTube चलाने के लिए आपको Internet Connectivity Adobe Flash Player और Speaker की अवश्यक्ता होगी पहले Start बटन पर क्लिक करें और Internet Explorer खोले फिर एड्रेस बार में www.youtube.com टाइप करें और Go बटन पर क्लिक करें या Enter दबाएं YouTube वेब पेज लोड होता है आप पेज के टॉप पर सर्च बार देख सकते हैं अब Search Items या Search Keywords टाइप करें और Search बटन पर क्लिक करें या Enter दबाएं फिर समबंधित वीडियो देखने के लिए लिंक पर क्लिक करें आप देखें कि चैनित वीडियो वीडियो प्लेयर में चलने लगता है आप वीडियो प्लेयर के नीचे विभिन नियंतरक जैसे Play, Pause, Volume, Mute, Total Time, Change Quality और Full Screen देख सकते हैं आप वीडियो के नीचे वीडियो का विवरन वो उस पर टिपणियां देख सकते हैं आपको लोकप्रिये वसामाने वीडियो देखने के लिए अकाउंट रखने की आवश्यक्ता नहीं होती है किन्तु निजी वीडियो देखने के लिए आपको लॉग इन अकाउंट की आवश्यक्ता होती है गूगल अकाउंट का प्रयोग करते हुए YouTube मत साइन इन करने के लिए YouTube वेब पेज के दाएं हाथ के कोने में सबसे उपर साइन इन बटन पर क्लिक करें गूगल साइन इन पेज प्रकट होता है अब अपना email address तथा password टाइप करें और साइन इन बटन पर क्लिक करें यदि आपके पास Google अकाउंट नहीं है तो आपको उसे बनाना होगा YouTube पेज प्रकट होगा सर्च बॉक्स के बाद upload बटन पर क्लिक करें पहली बार उपयोग करने वालों से यह अपना चानल स्थापित करने के लिए कहेगा और कुछ निजी जानकारियां जैसे लिंक और जन्मतिती पूछेगा इन विवरणों को भरें और Continue to upload बटन पर क्लिक करें फिर Select File to upload बटन पर क्लिक करें अब अपने कम्प्यूटर के माध्यम से ब्राउज करें जो वीडियो आप upload करना चाहते हैं उसे चुने फिर Open बटन पर क्लिक करें आप देखेंगे कि uploading चालू हो गई है और प्रगती आपको वेब पेज पर दिखाई देती है जब uploading पूरी हो जाती है तो एक संदेश upload complete प्रकट होता है आप बाद में वीडियो यूट्यूब पर देख सकते हैं फिर Open बटन पर क्लिक करें आप शीर्शक व उसका वर्णन भी जोड सकते हैं और वीडियो की गोपनियता सेटिंग भी कर सकते हैं एक बार जब वीडियो अपलोड हो जाता है तो आप वीडियो मैनेजर का प्रियोग करके उसकी गोपनियता सेटिंग बदल सकते हैं या वीडियो को मिटा सकते हैं पहले वीडियो मैनेजर पर क्लिक करें तब जिस वीडियो को मिटाना है उस पर क्लिक करें तब आक्शन मेनियू पर क्लिक करें और डिलीट का चैन करें, एक पुष्टी करन संदेश प्रकट होगा, येस डिलीट, बटन पर क्लिक करने पर वीडियो मिट जाएगा, मुझे दिखाओ कि अब आप यूट्यूब का प्रयोग स्वैम कर सकते हैं, बिलकुल, स्टेप वान, यूट्यूब होम पेज में साइन इ करें और फिर साइन इन पर क्लिक करें, स्टेप थ्री, वीडियो अप्लोड करने के लिए अप्लोड बटन पर क्लिक करें, स्टेप फोर, सलेक्ट फाइल्स पर क्लिक करें, स्टेप फाइव, उस वीडियो का चैन करें, जिसे आप अप्लोड करना चाहते हैं और ओपन बटन पर क्लिक करें। अप्लोडिंग शुरू हो जाएगा। स्टेप सेक्स अपना अकाउंट बंद करने के लिए साइन आउट पर क्लिक करें। अब हम विकिपीडिया के बारे में पढ़ते हैं। विकिपीडिया एक वेब एप्लिकेशन है जो कि किसी को वेब साइट पर रखे गए कंटेंट को पढ़ने या एडिट करने की अनुमती देता है। किसी इनफोमेशन को एकसेस करने के लिए विकिपीडिया को प्रयोग करने के लिए उठाये जाने वाले कदम इस प्रकार हैं। पहले विकिपीडिया साइट पर जाएं www.wikipedia.org तब सर्च बार में टेक्स्ट टाइप करें। लांग्विज का चैन करें और फिर एरो बटन दबाएं। अगला प्रश्ट आपके द्वारा मांगी गई जानकारी को प्रदर्शित करेगा। पेज के सबसे उपर के भाग में पेज के कंटेंट्स उसके प्रतेक भाग के हाइपर लिंक के साथ होते हैं। आप किसी विशेश सेक्शन पर क्लिक करके सीधे उस सेक्शन पर जा सकते हैं। सामानित सभी पेजों के आखरी से दूसरा पिछले भाग सी ओल्सो का होता है जहां संबंधित लिंक दिखाए गए होते हैं। और अंतिम भाग references का होता है जिसमें संबंदित विशे के विभिन लिंक दिये होते हैं। Wikipedia में किसी लेख को संपादित करने के बद हैं। पहला, यदि आप वर्तमान में उप्योग करता हैं, तो sign in करें, अथवा account बनाएं। तद पश्चात, सफलता पूर्वक sign in करने के पश्चात, edit link पर क्लिक करें। अब वह उस page के लिए लेख युक्त एक window खोलेगा। कुछ पर टाइप करें या वहाँ जो लेख मिलें, उसमें परिवर्तन करें। यदि page के शिर्च पर आपको edit का विकल्प न दिखाई दे, तो शायद पूर्ण परिवर्तनों की अधिक घटनाओं के कारण यह page सनरक्षित है। यदि आप लेख के भाग में छोटा परिवर्तन कर रहे हैं, तो उस भाग के बगल में edit link पर क्लिक करें। यह बिना पूरा लेख खोले, आपको लेख के उस भाग में परिवर्तन की अनुमती दे देगा। अब page के अंत पर edit summary box में अपने द्वारा किये गए परिवर्तनों की व्याख्या दें। अपने द्वारा किये गए परिवर्तनों की पूर्व समिक्षा करने के लिए show preview बटन पर क्लिक करें। यदि आप अपने द्वारा किये गए कारे से संतुष्ट हैं, तो page के नीचे save page बटन पर hit दें। विकिपेडिया पर page बनाने से पूर्व आपको कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। page बनाने से पूर्व मौजूदा लेख खोजें। कोई आर्टिकल बनाने से पूर्व यह सुनिश्चित करें कि उसी विशे पर कोई आर्टिकल नाम में थोड़े फर्क के साथ परग्राफ पहले से ही तो मौजूद नहीं है। आप जिस बारे में लिख रहे हैं, उसके बारे में सूचनाओं का स्रोत ढूंडें। आर्टिकल सोर्सिंग के ढंग पर विस्तरत निर्देश विकिपीडिया के WP साइट पेज पर पाए जा सकते हैं। विकिपीडिया इन विश्यों पर पेज बनाने की अनुमती नहीं देता है। व्यापार के लिए अपने उत्पाद का विज्यापन, व्यक्तिगत निबंध या मूल अनुसंधान, पर्याप्त साइटेशन के बिना उलेखन हीन विश्यों पर प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से आपसे ही संबंधित, किसी व्यक्ति या संगठन पर हमला, स्थानिय ला लिट की गई सामगरी का उदेश्य, स्वर, नसर्गिक बनाए रखें, ग्राहक विश्य से अपने रिष्टे का खुलासा, पेज बनाने में व्यक्तिगत खातों का प्रयोग न करें, मददगार की भरती करें, समान विश्य पर कारे करने वाले प्रायोजक खोजें या विश लेक में विचार प्रस्तत करें, विकिपेडिया में पेज बनाने के लिए पद है, पहला यदि आप वरतमान में उप्योग करता हैं, तो साइन इन करें, अथवा अकाउंट बनाए, सर्च बॉक्स में अपने पेज का शीर्शक टाइप करें, फिर गो पर क्लिक करें, यदि जिस पेज का आपने अनुरोध किया है, अस्तित्व में नहीं है, तो सर्च पेज रिपोर्ट में लाल रंग में आर्टिकल के नाम के बाद, you may create the page की रिपोर्ट देता है, तब आप लाल आर्टिकल के नाम पर क्लिक कर आर्टिकल बनाना शुरू कर सकते हैं, यह एक blank editing window खो अपने द्वारा किये गए परिवर्तनों की व्याख्या दे, अपने द्वारा किये गए परिवर्तनों की पूर्व समिक्षा करने के लिए show preview बटन पर क्लिक करें, यदि आप अपने परिवर्तनों को आपके द्वारा लिखे गए text में तुलना करना चाते हैं, तो show changes बटन यदि आप अपने द्वारा किये गए कारे से संतुष्ट हैं, तो page के नीचे save page बटन, मुझे दिखाओ कि अब क्या तुम Wikipedia का प्रियोग अपने आप कर सकते हो, ठीक है, Step 1, Wikipedia home page में अपनी सुविधा के अनुसार भाशा का चैन करें, Step 2, login पर क्लिक करें और अपना username और password दर्च करें, Step 3, search box में अपने लेख का शिर्षक टाइप करें, ताकि यह सुनिश्चित हो सके कि वही शिर्षक पहले से मौजूद तो नहीं हैं, Step 4, यदि पेज मौजूद नहीं हैं, तो अपना लेख बनाना शुरू करने के लिए, लाल रंग में प्रकाशित लेख नाम पर क्लिक करें, Step 5, यह रिक्त समपादन विंडो प्रदर्शित करेगा, विंडो में content लिखना शुरू करें, Step 6, अपने लेख को प्रकाशित करने के लिए, सेफ पेज दबाएं, आपका पेज बन जाएगा, मुझे यकीन है कि तुम YouTube, Word, Wikipedia के विशे में काफी कुछ जान गए हो, चलो अब गतिविधी में भाग लेते हैं, अपने दोस्तों वरिष्टेदारों के निकट समपर्क में रहने के कई तरीके हैं, यह वर्ट्चैप के माध्यम से होता है, दीदी, वर्ट्चैप क्या है? पहले, अपने स्मार्टफोन या टाबलिट के मेन्यू विकल्प पर जाएं, मेन्यू में प्ले स्टोर विकल्प पर टाप करें, आप अन स्क्रीन मेन्यू जिसमें की एप्स, बुक्स, मुवीज और गेम्स शामिल हैं, पर नेविगेट कर एप्स वो कंटेंट खोज सकते है अब दिखाए गए किसी एक विकल्प पर क्लिक करें, अब सर्च बार में वट्साप टाइप करें, एप्लिकेशनों की लिस्ट प्रकट होगी, जो सही हो उसे ढूडें और फिर उस पर क्लिक करें अब वट्साप को अपने फोन या टाबलेट पर इंस्टॉल करने के लिए इंस्टॉल बटन पर क्लिक करें, अब वट्साप को खोलने के लिए इसके आइकॉन पर क्लिक करें, अब यह है पुष्टी करन के उदेश से आप से आपका फोन नंबर एंटर करने को कहेगा, उसक WhatsApp डिवाइस में WhatsApp होने के कारण स्वचालित रूप से आपकी संपूर्ण संपर्क सूची मंगा लेगा सर्च बार एक-एक कॉंटाक्ट सर्च करें जिससे आप चाट करना चाहते हूं फिर उस पर क्लिक करें अब एडजिसंट स्क्रीन दिखाई देगी आप स्क्रीन के तल पर दिये हुए बॉक्स में संदेश टाइप कर सकते हैं नीचे बाइकोने पर दिये गए बटनों का प्रयोग करके इमोजी डाले जा सकते हैं नीचे बाइकोने पर दिये गए बटनों का प्रयोग करके आडियो मेसेज भेजा जा सकता है अब वीडियो, फोटो, अपनी करंट लोकेशन या वर्तमान स्थान और संपर्क को भेजने के लिए उपर के दाहिने बटन पर क्लिक करें और अपनी पसंद के हिसाब से चुने अब आवेधन की अन्य सुविधाओं का उप्योग करने के लिए अपने स्मार्टफोन के बाएं या दाएं बटन पर क्लिक करें दीगई स्क्रीन दिखाई देगी यदि आप किसी के साथ चाट करना चाहते हैं तो न्यू चाट बटन पर क्लिक करें एक ही स्थान से दो या अधिक लोगों से एक साथ चाट करने के लिए ग्रुप बनाने है तू न्यू ग्रुप बटन पर क्लिक करें उसे मिसेज को एक से अधिक प्राप्त करताओं को भेजने के लिए न्यू ब्राड़कास्ट लिस्ट पर क्लिक करें संपर्क सुची पर जाने के लिए Contact बटन पर क्लिक करें Status अपलोड करने के लिए बटन पर क्लिक करें अपना Status अपलोड करने के लिए बटन पर क्लिक करें आसन स्क्रीन दिखाई देगी यदि आप Settings बदलना चाहते हैं तो Settings बटन पर क्लिक करें Privacy setting बदलने के लिए, Payment करने के लिए, Number बदलने के लिए, Account मिटाने के लिए और Network का उपयोग जानने के लिए Account बटन पर क्लिक करें अपनी Chatting, Notifications और Contacts सेटिंग के लिए संबन्दित Chat Settings, Notifications और Contacts बटन पर क्लिक करें मुझे दिखाओ कि तुम WhatsApp का प्रियोग अपने आप कर सकते हो बिल्कुल Step 1, अपने Mobile Phone या Tablet पर WhatsApp आइकन पर क्लिक करें यह आपके Contacts की एक सूची प्रदर्शित करेगा जो WhatsApp का इस्तमाल करते हैं Step 2, उस नाम पर क्लिक करें जिससे आप Chat करना चाहते हैं एक Messaging Window खुल जाएगी Step 3, अपना Message टाइप करें और Send पर क्लिक करें Step 4, वीडियो या फोटो भेजने के लिए Chat स्क्रीन के शीर्ष पर Attach आइकन पर क्लिक करें Step 5, गैलरी बॉक्स खुल जाएगा जिस वीडियो या फोटो को आप भेजना चाहते हैं उसे क्लिक करें या चुने, यह स्वताह ही फाइल भेजना शुरू कर देगा तो रोहन, तुमने देखा कि Online Social Network Service को संचार के लिए प्रयोग करना कितना आसान है हाला कि इन साइटों के दुरुपयोग से कुछ कानूनी समस्याएं उठ खड़ी हुई हैं सही, किस तरह की कानूनी समस्याएं? Social Networking के कानूनी मुद्दे, उन ओनलाइन कारियों वचुकों से संबंदित हैं, जिन से सिविल व अपरादिक दायत्वों का जन्म हो रहा है Social Networking Media भारत के सूचना प्राध्योगी की अधिनियम 2000, IE Act 2000 के अर्थ में एक मध्यस्त है Social Networking साइटें उन विभिन कारियों वचुकों के लिए जिम्मेदार हैं जो कानून के तहत दंडनिये हैं उदाहरन के लिए भारत में Social Networking साइटें IPRS के साथ-साथ ऑनलाइन कॉपिराइट के उलंगन के लिए भी जिम्मेदार है कुछ गैर कानूनी गतिविधियां जो सोचल मीडिया के साथ जुड़ी हो सकती हैं इस प्रकार है अभिव्यक्ति की स्वतंदर्ता, खोज वजप्त करने के मुद्दे, कॉपिराइट वअतिलंगन और अन्य बौधिक अधिकार, व्यक्तिगत प्रचार वगोपनियता का उलंगन, अश्लीन वअपमान जनक सामगरी वबयान संचार सुविधाओं के माध्यम से आपत्य जनक संदेश भेजने के लिए दंड भारतिय समविधान में कुछ नियम, वविनियम हैं जो IT Act की धारा 66-A को आच्छादित करते हैं उन नियमों के उलंगन पर दंड देने के नियम इस प्रकार हैं कोई व्यक्ति जो कंप्यूटर संशोधन या किसी अन्य संचार यंत्र द्वारा कोई ऐसी सूचना भेजता है जो मोटे तोर पर आकरामक या धमकाने वाली प्रकृति की हो कोई ऐसी सूचना जिसका वह असत्य होना जानता हो फिर भी जुझलाने, असुविधा, खत्रा, वबाधा उत्पन करने, अपमानित करने, चोट पहुचाने, आपराधिक धमकी, शत्रुता, घ्रणा वद्वेश के प्रयोजन से लगातार कंप्यूटर संशोधन या किसी अन्य संचार यंत्र का उप्योग करता है कोई electronic mail या electronic mail message पताधारक या प्राप्त करता को जुझलाने, असुविधा या दोखा दे message के उत्पत्ति का मूल एक वर्ष तक का कारगार, तीन वर्ष तक की अवधी तक विस्तार किये जा सकने वाले, वो अर्थ दंड की सजा का भागिदार होगा दीदी, मैं नहीं जानता था कि स्मार्टफोन वर टाबलेट से इतनी साही चीज़े कर सकते हैं, यह बहुत रुमान्चक है हाँ, यह है रोहन, अब तक आपने messaging सेवाओं के बारे में बहुत सीखा, अब हम लोग मज़ेदार गतिविधी में भागिदागा